नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और पिछले लेक्चर में हम decimal fraction की बात कर रहे थे, जिसको मैं डी एफ के नाम से जानता हूँ। ठीक है, decimal fraction को शॉर्टकट में हम डी एफ के नाम से जानते हैं। तो हमने उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें देख ली थी, इंट्रोडक्शन देख लिया था। और आज हम जो देखेंगे वो आपका एडिशन और सब्सट्रैक्शन डेसिमल में कैसे करते हैं उसको यहाँ पे देखेंगे। मैं क्यों ना एक एग्जाम्पल लेके एडिशन समझाता हूँ, फिर सब्सट्रैक्शन तो आप कर ही लोगे। ठीक है, देखते हैं। जैसे यहाँ पे आप five point zero three two एक नंबर है, ज़ीरो पॉइंट नाइन एक नंबर है, one fifty point zero one एक नंबर है और केवल फोर्टी, ये चार नंबर आपके पास दिए गए हैं, एक दो तीन चार। कह रहा भैया इसका सम निकाल के दिखा दो तो, ठीक है। तो देखिए ध्यान समझिएगा, चारों का डेसिमल जो है एक सीध में होना चाहिए, एक सीधाई में चारों का डेसिमल आप लिख दीजिए। ठीक है, आप ऐसा मत करिएगा, मैं समझा रहा हूँ बेसिक लेवल पे। तो भैया पहला नंबर जो है उसको five point zero three two ऐसा कुछ लिख दो, डेसिमल तो यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे दूसरा नंबर आपका जीरो पॉइंट नाइन है, तो जीरो इधर लिख दो, नाइन इधर लिख दो। ये one fifty point zero one है, तो एक सौ पचास कैसे लिख सकते हो, वन फाइव और जीरो, ये यूनिट प्लेस वाले को यूनिट प्लेस वाले के सामने रखो। वन फिफ्टी पॉइंट जीरो वन, तो यहाँ पे जीरो लिख दिया, वन यहाँ लिख दिया, लास्ट में बचता है केवल चालीस, तो भैया फोर्टी तो इधर ही लिखा जाएगा ना, ये हो गया फोर्टी। अब प्लस का साइन यहाँ पे लगा दो। अब बड़े आराम से इसे समझना, यहाँ पे कुछ नहीं है तो चुपचाप दो को यहाँ पे लिख दो। यहाँ पे तीन एक कितना हो गया, थ्री एंड वन फोर हो गया, नाइन जीरो जीरो, तो यहाँ पे ये नाइन आ गया, क्या आ गया nine, zero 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 five कितना आ गया फाइव, फाइव प्लस फोर कितना आ गया नाइन, वन यहाँ पे लिख दो, तो बचा आंसर कितना आया one ninety five point nine four two, सही है क्या। तो ये हो गया एडिशन करने का तरीका। क्वेश्चन मैंने जहाँ मुझे सिंपल लिया था, कहने का मतलब ये था भैया डेसिमल से घबराने का नहीं, डेसिमल से घबराने का नहीं, केवल आपको डेसिमल पॉइंट को एक सीध में लिख देना है, आंसर खुद ब खुद आपके सामने आ जाएगा। ठीक है क्या। अब बात करते हैं एक सब्सट्रैक्शन का क्वेश्चन लेके। अब बात करेंगे सब्सट्रैक्शन कैसे करते हैं। हम सब्सट्रैक्शन की बात करेंगे डेसिमल की, एक डेसिमल से दूसरे को। तो भैया क्वेश्चन ये है कि 24.5 को माइनस करना है 19.052, ठीक है क्या। आपके पास प्रश्न ये आया, करने का तरीका क्या होएगा वो समझिएगा। फिर से वही, डेसिमल से घबराने का नहीं और आपको सीधा सीधा लिख देने का, सही है क्या। यहाँ पे 24 लिख दिया गया, यहाँ पे मैंने 5 लिख दिया, यहाँ पे 19.052 है, देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ 19.052। अब यहाँ पे मैं कुछ ऐसा करता हूँ, यहाँ पे माइनस का साइन लगाता हूँ। अब मजबूरी है कि यहाँ पे अगर नहीं है कुछ तो भैया मैं जीरो ले आता हूँ, जिसके पास कुछ नहीं है उसके पास शून्य है, ठीक है, शून्य है। तो भैया अब यहाँ पे ये तरीका जानते हो कि 500 में 52 जाएगा कितना होएगा, इसको मैं बेसिक तरीके से अगर न भी बताऊं, चार से इसने उधारी लिया, फिर इसने उधारी लेते चले गए, तो यहाँ पे आपका कितना आ गया, इसके पास 10 बचा तो इसमें दो गया, आठ आ गया, इसके पास नाइन है, फाइव हुआ, फोर आ गया। जिस भी तरीके से आप इसको समझ सकते हो आप समझ लो, ठीक है। अब यहाँ पे थर्टीन आ गया तो नाइन कर दिया, यहाँ पे आपका थर्टीन में नाइन करोगे कितना आएगा, फोर ही तो आएगा भैया। अब यहाँ पे दो था तो एक तो चला गया, तो यहाँ पे मात्र जीरो बचेगा, तो जीरो पॉइंट आंसर कितना आया, ये आपका आंसर आ चुका है कि zero zero four point four four eight, ठीक है। तो ये तरीका हो गया आपका सब्सट्रैक्शन ऑफ डेसिमल का, किसका, सब्सट्रैक्शन ऑफ डेसिमल का, ठीक है। अब थर्ड की तरफ बढ़ते हैं तो उसमें हम समझेंगे कि मल्टीपल ऑफ या फिर मल्टीप्लीकेशन ऑफ।
उसमें हम देखेंगे multiplication of decimal M O D product कैसे करते हैं दो डेसिमल, दो या दो से ज़्यादा डेसिमल्स का। अब हम ये सीखने वाले हैं। तो भैया देखो, इसको मैं दो तीन पार्ट में समझाता हूँ। पहला तो ये है कि अगर 100 से 100 से 1000 से मल्टीप्लाई करना हो तो क्या करेंगे? मतलब 10 का अगर आपके पास कुछ पावर में एक्स वाई जेड कुछ भी हो जाए तो भैया कैसे करोगे उस डेसिमल का मल्टीप्लाई, वो समझियो। जैसे क्वेश्चन है कि thirty eight point zero zero five zero five, इसमें मल्टीप्लाई करना था 1000, तो भैया क्या आंसर आएगा वो समझियो। आपके पास है तीन जीरो वाला एक, ये मेरा तरीका है, खुद का तरीका समझिएगा ध्यान से। आपके पास तीन जीरो वाला एक है तो तीन प्लेस, यहाँ पे जीरो याद रखो कि एक जो है अगर एक आ गया, मैंने बताया कि दस का प्रोडक्ट होना चाहिए, तो कितना है इसको एक दो तीन जीरो वाला है क्या, तो तीन जीरो आप राइट साइड शिफ्ट करो, एक दो तीन, तो कहीं यहाँ पे आ जाएगा। तो इसका ये क्या हुआ, जैसे three eight zero zero five zero five था क्या, पहले कहाँ था, यहाँ था, एक बढ़े दो बढ़े तीसरा जाकर यहाँ चिपका दो, तो आंसर कितना आया भैया ध्यान समझो, three eight zero zero five point zero five. उम्मीद करता हूँ ये आपको टेक्निक सही लगी होगी या समझ में आ गया होगा। टेक्निक कुछ नहीं है, एक बेसिक सा तरीका है, उसको आप समझ गए होगे शायद। अब बात करता हूँ दूसरा स्टेप है कि अगर भैया दो होल नंबर का मल्टीपल करना हो तो कैसे करेंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिख दिया, मैं आपको ज़्यादा परेशान न करते हुए एक सिंपल सा क्वेश्चन देता हूँ, वह है 0.9 का मल्टीप्लाई करना है 1.2 में, सही है क्या? तो पहली बात तो काम करो, भूल जाओ, ठीक है, भूल जाओ कि डेसिमल था भी, तो अगर डेसिमल भूल जाते हो तो नाइन इंटू ट्वेल्व लिख सकते हो क्या। अब इसका जो भी कर सकते हो उसका मल्टीप्लाई करके दिखाओ, ठीक है। ट्वेल्व नाइन नाइन कितना होएगा आपका, ठीक है। ये आपका अगर आपने आप जानते होगे तो ये आपको वन जीरो एट लाएगा, ठीक है क्या। अगर एक सौ आठ आ गया, समझिएगा ध्यान से, अगर वन जीरो एट आ गया, अब बात करते हैं कि डेसिमल को कैसे फिट करें। तो आप गिनिए कि कितने डेसिमल प्लेसेस कुल मिला के, देखो इसके राइट साइड में जितना होता है वही तो डेसिमल प्लेस होता है, तो डेसिमल प्लेस कुल, इसको हिंदी में मैं जाम लिख रहा हूँ, कुल डेसिमल प्लेस गिनिए। अभी इसको थोड़ी देर के लिए इक्वेशन नंबर एक लगा दीजिए। तो कुल डेसिमल प्लेस नौ वाले में एक डेसिमल प्लेस प्लस 1.2 वाले में एक डेसिमल प्लेस, कुल मिला के दो डेसिमल प्लेस आपके पास हैं। तो दो डेसिमल प्लेस हैं तो 108, क्योंकि आपने डेसिमल नहीं लगाया था, उतने डेसिमल प्लेस वाले वन से आप डिवाइड कर दो, तो ये कितना आ गया 108, 1.08 आ गया। या फिर अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है, आप बुरा मान जा रहे हो, तो एक काम करिए कि दो डेसिमल प्लेस भाई उल्टा इधर से आकर के, इधर से आकर के यहाँ पे जाकर चिपका दीजिए। इस साइड से शुरू करेंगे और दो जितना नंबर रहेगा, यहाँ पे दो डेसिमल प्लेस आया था तो यहाँ पे जाकर चिपका देंगे तो आंसर आ जाएगा वन पॉइंट जीरो एट। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाला तरीका टफ लगा होगा, कोई बात नहीं है। तो मैं एक और आपको कॉन्सेप्ट बताता हूँ, zero point zero zero nine into zero point two zero करना तो बात भाई बात तो वही है जो हमने पहले ही कर दिया, क्योंकि देखो जीरो जीरो नाइन अगर मैं वाल थोड़ी देर के लिए आप, आपको कहता हूँ कि आप क्या करिए कि भूल जाइए कि डेसिमल था भी, तो भूलना तो पड़ेगा। इसको लिखा और यहाँ पे बारह को लिख दिया, तो बारह और नौ का मल्टीप्लाई करने पे तो वन जीरो एट ही आता है, ठीक है।
टोटल डेसिमल प्लेस आप गिन लो, ये आपका मन में करने वाली चीज़ है। यहाँ पे मैं पहले ही बता था कि मैं बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ाता हूँ तो बच्चा बच्चा समझ सके, इसलिए मुझे लिखना पड़ता है। तो भैया देखो यहाँ पे दशमलव के बाद ये डेसिमल जो प्लेस है ना, इसके राइट साइड में ऐसे जाओ, देखो कितने नंबर हैं, वही आपका डेसिमल प्लेस होता है। तो इसका डीपी कितना है, दो है, तो दो डीपी तो इसका आ गया, प्लस इसका डीपी कितना है, एक दो तीन नंबर का है, तो तीन नंबर ये आ गया, तो कुल पाँच डेसिमल प्लेसेस आपके पास हैं। तो 108 में यहाँ से शुरुआत करके इस साइड जाते हुए पाँच अंकों के बाद डेसिमल लगाना है। तो भैया तीन अंक पे ही खत्म हो जा रहा है नंबर, तो भैया जीरो बढ़ा बढ़ा के डेसिमल लगाओ, ठीक है, डेसिमल तो लगाना ही है, तो हम बढ़ा बढ़ा के डेसिमल लगाएँगे। तो उत्तर कितना आया, उत्तर आया अगला दशमलव जीरो जीरो वन जीरो एट। लेकिन कुछ लोग को खराब लगता है, ठीक है, कुछ लोग इसमें आ, अपनी आपत्ति जाहिर करते हैं कि भैया डेसिमल जो है वो खुला नहीं घूम सकता, तो उसको यहाँ पे आप एक जीरो सपोर्ट दे दो, तो कुल मिला के ये आपका नंबर आ जाता है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी आदमी को जीरो रुपया उधार दे देना या जीरो रुपया उधार ले लेने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इस तरीके से आपका मल्टीप्लीकेशन ऑफ होल नंबर हो गया। अब हम बात करेंगे कि कैसे डिवाइड करते हैं किसी भी डेसिमल में, ठीक है। डिवीजन, डिवीजन के कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे कि डेसिमल फ्रैक्शन में डीएफ में डिवीजन कैसे किया जाता है, ठीक है। आप समझिएगा जैसे 465.54 लिखा हुआ है, उसको 10 से डिवाइड करना है। इतना तो समझ में आ गया कि भाई चार सौ पैंसठ है कोई चीज, तो वो कम ही होगा ना। तो कहने का मतलब क्या है ना, इसका सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ कि जितना जीरो हो उतना उसको लेफ्ट साइड डेसिमल खसका दो। मल्टीप्लाई करते हो तो राइट साइड खसकाते हो, डिवाइड करते हो तो लेफ्ट साइड खसकाते हो, ठीक है। तो लेफ्ट साइड खसकाओगे तो 465 था, कितना था 465, तो 46 यहाँ पे डेसिमल खसक जाएगा, 554 आ जाएगा, सही है क्या। अगर इसी यहीं 10 से मल्टीप्लाई कर दो थोड़ी देर के लिए तो फिर इधर खसक जाएगा, 465 हो जाएगा, दशमलव फाइव फोर हो जाएगा, सही है क्या। एक और चीज करके दिखा देते हैं आपको, ठीक है। जैसे मैंने, मैं क्या करता हूँ कि 5.02 में डिवाइड कर देता हूँ 10000 का, तो क्या कहानी होगी वो समझिएगा, ठीक है। मैंने क्या कहा आपको कि अगर डिवाइड होता है तो आप इस डेसिमल को लेफ्ट साइड खसका देते हो, कितना अंकों तक, जितने जीरो वाला वन नीचे डिवाइड करते हो। तो भैया देखो एक अंक के बाद जीरो खत्म हो जा रहा है, इसको थोड़ा एडवांस में चार पांच सौ जीरो अपनी इच्छा के अनुसार लगा दीजिए, 5.02 कुछ ऐसा होएगा क्या। अब जीरो कितने वाला, एक दो तीन चार जीरो वाला वन है, टेन टू द पावर फोर लिख सकते हैं ना, तो फोर जीरो वाला वन। तो अब यहाँ पे चार अंकों तक आप लेफ्ट साइड में इसको खसकाइए, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे आपका खसक जाएगा। आया कितना, जीरो जीरो पॉइंट, ये तो मैंने अपने से जितना बढ़ा दिया, zero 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 five zero two. ये वाली चीज इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ये वाली चीज इंपॉर्टेंट है। पहले यहाँ पे था, अब यहाँ पे जाकर के हो गया है, ठीक है क्या। तो कहने का मतलब आंसर कितना आया, इसको स्मार्ट वे में zero point zero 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 five zero two भी लिख सकते हो। तो ये तो हो गया आपका मल्टीप्लीकेशन करने का तरीका। एक छोटी सी बात और है, उसको भी मैं यहाँ पे बता ही देता हूँ, ठीक है। अगर मान लीजिए आप दो ऐसे नंबर के साथ डील कर रहे हैं जो दोनों ही डेसिमल में, जैसे one point two upon zero point two four, ये फिलहाल मैं बता चुका हूँ लेकिन दोबारा बता देता हूँ। अब इसको क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। इसका डेसिमल से संकट दूर करना है, डेसिमल में चेंज करना है, तो क्या तरीका हो सकता है वो समझिएगा। पहली बात तो सबसे अधिक डेसिमल वाला नंबर को पहचानिए, पॉइंट टू टू फोर लिखा है क्या, तो दो नंबर वाला डेसिमल है, यहाँ पे एक ही नंबर वाला है, तो दो नंबर वाला वन से मल्टीप्लाई और डिवाइड करिए, चुपचाप डिवाइड कर दीजिए मल्टीप्लाई। ये कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा, ये कितना बचेगा, चौबीस। सीधी सी बात है, चौबीस फाइव जा, तो यहाँ पे फाइव हो गया। अब कुछ लोग इसको बड़े प्यार से फाइव पॉइंट जीरो जीरो भी लिख सकते हैं, ठीक है भैया लिख लो ना, कोई दिक्कत थोड़ी नहीं है। तो मैथ की भाषा में तो सही है, ठीक है, अगर साइंटिफिक भाषा में थोड़ी बात करते तो थोड़ा दिक्कत हो जाती, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वाला वीडियो भी आपको समझ में आ गया होगा। अब लास्ट में रिकर्सन का पूरा पूरा डिस्कशन है, जो कि आपका डेसिमल फ्रैक्शन का सबसे लास्ट पार्ट है, और टफ एग्जामिनेशन में वही आपसे रिकर्सन पूछता है। ये तो अगर फंडामेंटल क्लियर हुआ तो अगला वाला वीडियो जरूर देखिएगा, जिसमें हम रिकर्सन ऑपरेशन की चर्चा करेंगे। और इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए आप कमेंट सेक्शन में अपने टॉपिक भी सजेस्ट कर सकते हो, उसको हम पढ़ा देंगे। धन्यवाद।